Good morning guys, मैं हूँ Isha and welcome back to my channel. कल आप लोग के बहुत मैसेज आए थे गेट वेल सून के, मुझे बहुत अच्छा लगा, दिल से thank you आप सबका।
जाओ चाय मिलती है।
अब मैं एकदम ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ आप सब भी बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं अपने cs professional के दोस्तों के साथ शेयर करूँगी कि गवर्नेंस की स्ट्रैटेजी कैसे बनाई थी मैंने, मैंने क्या-क्या चीज़ें पढ़ी थी। तो सबसे पहले मैं गई थी वेटेज पे, कौन से चैप्टर का वेटेज कितना है। तो मैंने देखा कि सिलेबस चार हिस्सों में डिवाइड है। पार्ट वन जो है फिफ्टी मार्क्स का है, पार्ट टू ट्वेंटी मार्क्स का है, पार्ट थ्री है ट्वेंटी मार्क्स का एंड पार्ट फोर है टेन मार्क्स का। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं ये बीस बीस मार्क्स के दो पार्ट को एकदम पक्का कर लूँ और फिर ये बचा गवर्नेंस का पचास मार्क्स वाला पार्ट, मैं इसको भी अच्छा खासा पढ़ लूँ और ये दस नंबर मैं छोड़ देती हूँ, तो क्या मैं पास हो पाऊँगी? मैंने हर तरफ से बहुत दिमाग लगाया क्योंकि गवर्नेंस पूरा याद करने वाला है और याद करने में थोड़ा सा कमज़ोर हूँ मैं, इसीलिए बना रही थी मैं स्ट्रैटेजी। ये रिस्क मैनेजमेंट का एक चैप्टर ट्वेंटी मार्क्स का है सिर्फ, और ये दोनों चैप्टर भी मिल के ट्वेंटी मार्क्स कवर करते हैं और ये तीन चैप्टर मिला के सिर्फ दस मार्क्स के हैं। तो मैंने सोचा मैं दस मार्क्स का रिस्क ले लेती हूँ, इनको मैं छोड़ दूँगी। फिर मैं आई इस फिफ्टी मार्क्स के पार्ट पर, ये पार्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें भी मैंने हाईलाइट किया chapter three, chapter four, chapter five and chapter seven, chapter number eight and chapter number nine. इन छह चैप्टर्स को भी मैंने बहुत ही अच्छे से पढ़ा। अब बचे ये बाकी के chapter, chapter six, chapter ten and chapter eleven, इनको भी मैंने रफली पढ़ा। अब बचे चैप्टर वन और टू, ये दोनों चैप्टर्स मैंने छोड़ दिए, मैं दिखाती हूँ क्यों। चैप्टर वन देखिए आप, पता नहीं क्या क्या है। ईरानी कमेटी, कैडबरी रिपोर्ट, सिंगापुर का कॉर्पोरेट गवर्नेंस, ऑस्ट्रेलिया का गवर्नेंस। डायरेक्ट मैं आई चैप्टर नंबर थ्री पे, यहाँ से मैंने पढ़ना शुरू किया बहुत अच्छे से, बहुत कायदे से। ये कॉम्पोजिशन वाला पार्ट बहुत आता है, ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने चैप्टर नाइन में बहुत सी चीज़ें छोड़ रखी थी, मैं दिखाती हूँ क्या, जैसे कि यूके कॉर्पोरेट गवर्नेंस, और दिखाती हूँ ये यूएई के कॉर्पोरेट गवर्नेंस। अरे मैं क्यों पढ़ूँ यार यूएई का, यूके का, चाइना, जापान, तो मैंने छोड़ दिया ये सब। ये देखो साउथ अफ्रीका का है, फिर दिखाऊँ, ये देखिए चाइना का भी आ गया। मैंने नहीं पढ़ा था ये सब, मुझे बड़ा बोरिंग लग रहा था। ये देखो जर्मनी का आ गया, जापान का आ गया। अरे मैं अपना इंडिया का ही पढ़ लूँ यार, मैं क्या पढ़ूँ ये सब, मुझसे नहीं हो रहा था, तो मैंने छोड़ दिया ये सब चीज़ें। मैंने शुरू किया था यहाँ से, कंपनी लॉ के पार्ट से, ये सब स्टेक होल्डर इंगेजमेंट से। हाँ ये जो दे रखा है इंडिपेंडेंट वाला, चैप्टर थ्री में भी दे रखा है ये सेम, ये सब मैंने पढ़ा। कॉक्स राउंड टेबल मैंने बहुत अच्छे से पढ़ा था।
ये सब चीज़ें पढ़ी मैंने। मतलब बाकी चैप्टर मैंने पूरा पढ़ा, बस शुरू का वो जो छोड़ रखा था, जिसमें यूके दे रखा है, सिंगापुर दे रखा है, ऑस्ट्रेलिया, जापान, वो सब छोड़ दिया था मैंने। अपनी स्ट्रेटजी बनाने के बाद मैंने पेपर रिव्यू किया। मैंने चेक किया कि क्या मैं जिस हिसाब से पढ़ रही हूँ मैं पेपर अटेम्प्ट कर पाऊँगी। तो मैंने देखा क्वेश्चन वन मुझे नहीं आता था। अब मैं आई क्वेश्चन नंबर टू पे, ये मेरे पढ़े हुए पार्ट का ही था। इसमें पूछ रहा था कोरम के बारे में और अटेंडेंस रजिस्टर के बारे में, तो ये चैप्टर नंबर थ्री या फोर में मैंने कहीं पढ़ा था, ठीक है, तो ये मैं कर सकती थी। अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे आई, इसमें दे रखी थी फाइनेंशियल रिपोर्ट। क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन पूछ रहा था सी एस आर कमेटी के बारे में था, तो ये भी मेरा पढ़ा हुआ था, ठीक है। रोल ऑफ इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, ये भी मैं पढ़ा हुआ था, मेरे जितने मैंने मार्क किया था उसमें ये भी कवर था। अब आया मेरा क्वेश्चन नंबर थ्री, ये मुझे नहीं आ रहा था, ठीक है, आगे देखती हूँ। ये तो ऑल्टरनेटिव क्वेश्चन है, क्वेश्चन टू का ऑल्टरनेट है। ये है स्टैट्यूटरी ऑडिटर की रीअपॉइंटमेंट के बारे में, तो ये मेरा पढ़ा हुआ था, ठीक है, ये भी मैं कर सकती थी, लेकिन मैं एक ही चीज़ कर सकती हूँ, चैप्टर या तो टू करूँगी या टू ए करूँगी, एक ही चीज़ कर सकती हूँ, ठीक है। टू ए का अगला क्वेश्चन भी मुझे आता था, ये कॉम्पोजिशन था, ये भी मुझे आता था, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री ये मुझे नहीं आता था। फिर मैं क्वेश्चन थ्री पे आई, थ्री का ए नहीं आता था, बी आता था मुझे, सी भी आता था, ठीक है, और ये आया डी भी आता था, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है ये, मीटिंग के बारे में उनकी है, ठीक है, और मुझे ई भी आता था। अब मैं आ गई पार्ट बी पे, ये तो मैंने बिल्कुल घोल के पी रखा था, तो मुझे चारों क्वेश्चन आते थे, पाँच पाँच marks each, means twenty marks हो गए, ठीक है। फिर मैं गई नेक्स्ट पेज पे, यहाँ पे पार्ट थ्री में, ये मुझे, इसमें मुझे सब आता क्योंकि मैंने अच्छे से पढ़ा, इसमें मुझे सब आता था, five marks each, twenty marks मुझे ये भी आता था। इसके ऑल्टरनेटिव पे गई, इंटरनल कंट्रोल का था, ये भी इंटरनल कंट्रोल है, sustainability report, non financial reporting, ये सारे क्वेश्चन मुझे आते हुए क्योंकि मैंने ये तीन चैप्टर तो बहुत अच्छे से पढ़े ही थे। फिर मैं आई पार्ट फोर पे, ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं था, तो मुझे इसमें कुछ नहीं आता था। अब मैं आपको मार्क्स कैलकुलेट करके दिखाती हूँ। पाँच नंबर नहीं आता था मुझे, ठीक है, इधर से मुझे पाँच नंबर का आता था, फाइव मार्क्स, ये भी आता था टेन मार्क्स का, ठीक है, ये नीचे वाला नहीं आता था मुझे, टेन मार्क्स हो गए। ये तो अल्टरनेटिव वाला था, मतलब ही नहीं इससे। अभी मेरे टेन मार्क्स हुए हैं, ये भी अल्टरनेट था। यहाँ पे ये तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, ठीक है, बाईस मार्क्स कवर हो गए। ये मेरे हो गए बीस नंबर पूरे, यहाँ पे हो गए फोर्टी टू मार्क्स। फिर यहाँ से बीस मार्क्स कवर हो गए, हो गए sixty two, sixty two marks का मुझे आता था, तो I guess मैं फोर्टी फाइव से फिफ्टी मार्क्स तो स्कोर कर सकती थी ना।
तो गाइज़ ये थी मेरी ओवरऑल स्ट्रैटेजी कि मैंने गवर्नेंस का एग्ज़ाम कैसे पास किया था। रिमेंबर, सिर्फ पास किया था मैंने इस तरह से पढ़ के, बहुत अच्छे मार्क्स का एग्जामेशन नहीं आई थी मेरी। सी, मैं आपको मिसलीड या मिसगाइड नहीं करना चाह रही हूँ, मैं बस आपके साथ अपना एक्सपीरियंस, अपनी स्ट्रैटेजी शेयर कर रही हूँ। मैं आपको एडवाइस नहीं कर रही हूँ कि आप भी इसी तरह पढ़ना, क्योंकि मैं भी एक स्टूडेंट हूँ अभी, आप लोग की तरह मैं भी एक स्टूडेंट हूँ, मैं प्रोफेशनल नहीं बनी हूँ, तो मैं बस आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकती हूँ। अगर आपको वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।